हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। आप लोगों की बहुत ज़्यादा डिमांड आ रही थी कि sir landmark Supreme Court Judgements वाली जो सीरीज़ है उसको दोबारा स्टार्ट कीजिए। पिछले साल हमने बहुत सारे, यानी गए साल जो है जाने वाला है, उसमें हमने बहुत सारे सुप्रीम कोर्ट जजमेंट से रिलेटेड वीडियोस बनाए और उसको प्लेलिस्ट के तौर पे भी सेव किया हुआ है। तो आप एक बारी लिंक में जाके, डिस्क्रिप्शन के लिंक पे जाके देख लीजिए कि कहाँ कौन कौन सी जजमेंट्स को हमने कवर किया था। अब जब आप कह रहे हैं कि दोबारा से इसको शुरू कीजिए, खासतौर पे Prelims और मेंस 2024 के लिए, तो मैं लेके आया हूं new series of landmark Supreme Court Judgements. इसमें आज जो हम जजमेंट पढ़ने वाले हैं that is very important. तो 10-12 मिनट के अंदर अंदर मैं आपको समझा दूंगा कि ये ADM Jabalpur Case क्या है और इस ADM Jabalpur Case को dark hour in the history of Indian judiciary क्यों माना जाता है, ये देखते हैं। अब आपको पता है कि 1975 से लेके 1977 तक भारत में National Emergency डिक्लेयर हुई थी। उसके पीछे के जो इवेंट्स हैं मैं डिस्कस नहीं करने वाला हूं because I will come right to the judgment and to the context discussion of that particular outcome of that particular judgment. 1975 से 77 के बीच में आर्टिकल 352 का इस्तेमाल किया गया और श्रीमती इंदिरा गांधी जी की एडवाइस के ऊपर प्रेसिडेंट फखरुद्दीन अली अहमद ने National Emergency का डिक्लेरेशन किया 25 जून 1975, ठीक है। और उसके बाद 26 जून 27 जून को और कुछ प्रोक्लेमेशंस किए। इन प्रोक्लेमेशंस या ऑर्डर्स के अंदर उन्होंने कहा कि हम कुछ फंडामेंटल राइट सस्पेंड कर रहे हैं और ये उन्होंने किया using the powers under article 359। अगर आपने Polity में National Emergency के बारे में पढ़ा है तो आपको ये पता होगा कि आर्टिकल 359 का इस्तेमाल करते हुए प्रेसिडेंट अपने ऑर्डर के अंदर लिस्ट ऑफ आर्टिकल्स बता सकते हैं कि जी ये फंडामेंटल राइट्स को अब आप एनफोर्स करवाने के लिए कोर्ट नहीं जा सकते। And this was exactly what was done by the presidential orders. Article 32 और 226 को सस्पेंड करने की कोशिश की गई और अब इसकी वजह से यह सवाल पूछा गया सुप्रीम कोर्ट से कि क्या National Emergency के दौरान आर्टिकल 32 यानी कि राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज और article 226 the right to ask the high court for writ, क्या ये दोनों सस्पेंड हो जाते हैं? आपको यह भी बता दूं कि रिट ज्यूरिसडिक्शन के बारे में यदि आपने नहीं पढ़ा है तो थोड़ी सी जानकारी देता हूं। आर्टिकल 32 एक फंडामेंटल राइट है, यानी वो आपको राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी देता है। इस पर्टिकुलर राइट का कहना है कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट होते हैं तो उसको एनफोर्स करवाने के लिए या उसको करेक्ट करने के लिए आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के पास जा सकते हैं और ये कह सकते हैं कि Supreme Court please issue a writ so that my fundamental rights are applied.
और इसी के साथ साथ आर्टिकल 226 हाई कोर्ट के पास भी रिट या डायरेक्शन इशू करने की पावर होती है, और हाई कोर्ट की ये जो पावर होती है ये ब्रॉडर देन सुप्रीम कोर्ट मानी जाती है। इसका कारण, इसका कारण ये कि हाई कोर्ट में स्पेसिफिकली नहीं बताया गया है कि अगर आपके फंडामेंटल राइट्स वायलेट हों तभी आप हाई कोर्ट को अप्रोच करें। नहीं, कोई भी स्टैट्यूटरी यानी कि कोई कानूनी हक आपका है या कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार आपका है जो फंडामेंटल राइट्स में नहीं। For example right to property is a constitutional right but not a fundamental right. अगर इनमें से कोई भी अधिकार आपका वायलेट होता है तो आप हाई कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं। तो सवाल उठता है कि क्या National Emergency के दौरान आप ना तो हाई कोर्ट और ना ही सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच कर सकते हैं? सवाल क्यों उठा? सवाल इसलिए उठा क्योंकि ऑर्डर दिया गया कि हम आर्टिकल 14, आर्टिकल 21 और आर्टिकल 22 की एनफोर्समेंट को सस्पेंड कर रहे हैं। इसका मतलब आप कोर्ट्स के पास जाके ये नहीं कह सकते कि हमारे साथ हमारा right to equality, right to life and personal liberty and right to protection from arrest and detention, ये वाले जो अधिकार होते हैं कि ये वायलेट हुए। साथ ही साथ एक कानून का इस्तेमाल किया गया बहुत सारे लोगों को अरेस्ट करने के लिए। उस कानून का नाम था maintenance of internal security act 1971, जिसको मीसा नाम से भी बुलाया जाता है। ये मीसा रिपील हो चुका है, it is no more functional, but this law was used to arrest a lot of people, जिनमें से मेजॉरिटी थे ऑपोजिशन पार्टी के लीडर्स या नेता जो प्रोटेस्ट्स के अंदर शामिल थे। अब ये प्रेसिडेंशियल ऑर्डर में डिक्लेयर कर दिया गया कि हम आर्टिकल 359 के अंडर पावर इस्तेमाल कर रहे हैं और आर्टिकल 14, 21, 22 के एप्लीकेशन को सस्पेंड कर रहे हैं, तो आप कोर्ट को अप्रोच नहीं कर सकते हैं to give some remedy in the case article 14, article 20 और आर्टिकल 21 और 22 are violated by any executive action, यानी कि अगर आपको अरेस्ट किया जाए या आपको अरेस्ट करने का ऑर्डर दिया जाए, and also any legislative action. Legislative action मतलब कि अगर हम कोई ऐसा कानून पास कर दें जो आपके आर्टिकल 14, 21, 22 को वायलेट करता है, तब भी आप कोर्ट को अप्रोच नहीं कर सकते। ये ऑर्डर में लिख दिया गया। जो ऑलरेडी पेंडिंग प्रोसीडिंग्स थी अबव मैटर्स में, उनको भी सस्पेंड करवा दिया गया। तो ये ऑर्डर निकाला। अब ऐसा कहा जा सकता है this order is constitutionally accurate. और अब इसके ऑर्डर की इंप्लीमेंटेशन के दौरान क्या इश्यूज देखने को मिले? बहुत सारे लोगों को उठा लिया गया, अरेस्ट कर लिया गया maintenance of internal security act के अंदर, जबकि उनका कोई एक्चुअल लेना देना एक्चुअल एक्टिविटी से शायद नहीं था, किसी इलीगल एक्टिविटी से नहीं था। अब इसी चीज को ध्यान में रखते हुए जितने लोग अरेस्ट हुए थे उनके आसपास रिश्तेदारों वगैरह ने हैबियस कॉर्पस की पिटिशंस फाइल करनी शुरू की।
हेबियस कॉर्पस की पिटीशन क्या कहती है कि अगर किसी को इलीगली डिटेन या अरेस्ट किया जाता है without any probable cause, without probable cause तो शब्द नहीं यूज होता, लेकिन अगर इलीगली किसी को डिटेन किया जाता है तो आप हेबियस कॉर्पस की पिटीशन लेके जा सकते हो। ये हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट दोनों के पास जा सकती है। और उस परिस्थिति में to ascertain whether that person has been illegally detained और नॉट, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट उस व्यक्ति को कोर्ट में पेश होने को कह सकता है। ठीक है। नाउ जिन लोगों ने पिटीशन फाइल की कि हेबियस कॉर्पस की रिट इशू की जाए, बहुत सारे हाई कोर्ट्स में फाइल की गई क्योंकि पूरे देश भर में अरेस्ट हुए, और बहुत सारे हाई कोर्ट्स ने कहा कि yes you should, we are going to issue the writ of habeas corpus, क्योंकि चाहे प्रेसिडेंशियल ऑर्डर में लिखा है कि ये राइट सस्पेंडेड है, लेकिन डिटेन्यूज यानी कि जिनको अरेस्ट किया गया है वो अपने अरेस्ट को तब भी चैलेंज कर सकते हैं, because we have to ascertain whether the police authorities actually had the power to arrest that individual or not. Despite the presidential order, एक ब्लैंकेट प्रोटेक्शन नहीं मिल सकती, ऐसा बहुत सारे हाई कोर्ट्स ने कहा। इसमें से कुछ लोगों ने अपील कर दिया हाई कोर्ट की जजमेंट को, जिसमें सबसे आगे थे ADM additional district magistrate Jabalpur के करण विजय सिंह। उन्होंने मध्य प्रदेश हाई कोर्ट की जजमेंट को चैलेंज किया कि आपने एक डिटेन्यू यानी एक व्यक्ति जिसको अरेस्ट किया गया था शिवकांत शुक्ला, उसके फेवर में जजमेंट सुनाई है। अब एडीएम साहब ने पिटीशन डाल दी सुप्रीम कोर्ट में और बहुत सारी पिटीशंस इकट्ठा होकर सुप्रीम कोर्ट के कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के पास जाती है। इसे एक डार्क आवर ऑफ डेमोक्रेसी भी बोला जाता है और डार्क आवर ऑफ जुडिशरी भी बोला जाता है, आगे देखेंगे क्यों। इस पांच जज के बेंच में बहुत नामी गिरामी जज थे, जस्टिस ए एन रे जो चीफ जस्टिस थे, justice Hansraj Khanna, Hamidullah Beg, Y V Chandrachud जो प्रेजेंटली जस्टिस चंद्रचूड़ के पिताजी हैं, प्रेजेंट चीफ जस्टिस के पिताजी, और जस्टिस पी एन भगवती जिनको पीआईएल या पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन का पाइनियर माना जाता है। ये सभी पांच जज इस बेंच पे बैठे थे। जब आर्ग्यूमेंट्स देने की बात आई तो सरकार ने सिंपल आर्ग्यूमेंट्स दिए जो मैंने आपको ऑलरेडी दे दिए कि ऑलरेडी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन आर्टिकल 359, आर्टिकल 358 में हमें पावर देता है कि during the national emergency we can suspend the application of any fundamental right, and that suspension means that you cannot go to the High Court or you cannot go to the Supreme Court to enforce those fundamental rights. तो किसी भी कानून की वैलिडिटी को चैलेंज नहीं किया जा सकता कि वो आपका फंडामेंटल राइट वायलेट करता है। इसी तरह MISA, maintenance of internal security act जो है, अगर उसके अंदर हम अरेस्ट कर भी रहे हैं और उससे हम आर्टिकल 14, 19 को वायलेट कर भी रहे हैं तो भी उसे चैलेंज नहीं किया जा सकता। तो इस एक्ट के अंदर, इस पर्टिकुलर कानून के अंदर हम एग्जीक्यूटिव एक्शन ले रहे हैं, तो अगर हम आपका फंडामेंटल राइट ले जा भी रहे हैं तो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के अंदर हमने ऑलरेडी लिख दिया था कि वो सस्पेंडेड है। ठीक है। नाउ द रिस्पोंडेंट्स यानी कि जिन लोगों को अरेस्ट किया गया था उनका क्या कहना था? उनका यह कहना था कि आर्टिकल 359 या उनकी इंटरप्रिटेशन ये थी कि आर्टिकल 359 सुप्रीम कोर्ट के पास जाने से हमें रोक रहा था।
मतलब फंडामेंटल राइट्स को एनफोर्स करवाने के लिए हमें सुप्रीम कोर्ट के पास जाने से रोक रहा था, बट वो एक्सप्लिसिटली हाई कोर्ट के पास जाने से हमें रोक ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि हाई कोर्ट के पास जाना आर्टिकल 226 के अंडर आता है, और 226 के अंदर मैं हाई कोर्ट के पास तब भी जा सकता हूं अगर मेरा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट वायलेट हो रहा है, अगर मेरा फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है, या मेरा कोई और स्टैट्यूटरी राइट वायलेट हो रहा है। इनफैक्ट ये बताएंगे या आगे ये आर्ग्यूमेंट रखेंगे कि जो पर्सनल लिबर्टी का अधिकार होता है, एक व्यक्ति का लाइफ और पर्सनल लिबर्टी का अधिकार होता है, it is a natural right. This is their argument. Natural right का मतलब कि by nature of being born, without the constitution being there, चाहे संविधान हो या ना हो, चाहे कानून बनाया जाए या ना बनाया जाए, if you are born in nature, अगर आप प्रकृति में पैदा होते हैं एज अ ह्यूमन, आपका नेचुरल राइट होता है और कुछ नेचुरल नेचुरल अधिकार होते हैं जिसमें लाइफ और लिबर्टी नेचुरल अधिकार में आते हैं। सो नेचुरल लॉज या नेचुरल राइट्स का जो कॉन्सेप्ट होता है वो जॉन लॉक ने भी दिया था, और उनका कहना है कि right to life, right to liberty and right to property ऐसे नेचुरल राइट्स हैं जिनको संविधान आपको नहीं दे रहा है। Constitution is not giving them to you, granting them to you. Constitution is only listing them down. इसका मतलब चाहे संविधान हो चाहे संविधान ना हो, कुछ ऐसे अधिकार होते हैं जो हमेशा ही एप्लीकेबल होने चाहिए। Whether they are made fundamental, whether they are made enforceable or not, that is immaterial. ये आर्ग्यूमेंट रखा गया कोर्ट में। इसके अलावा यह भी कहा गया कि हाई कोर्ट के पास आप किसी भी राइट को इंप्लीमेंट करने जा सकते हो, and that right can be from any source, not only the fundamental right. तो कॉमन लॉ का मतलब क्या होता है? कॉमन लॉ का मतलब होता है कि अगर किसी भी पुरानी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट हो या किसी भी सुप्रीम जुडिशरी की प्रोनाउंसमेंट हो, उसके बेसिस पे मेरे को लगे कि something is a fundamental right, then I can go and claim it, और something is an inalienable right which can not be taken, then I can claim it. Common law की एक सिंपल एग्जांपल है कि right to privacy, supreme court ने कहा 2017 में कि right to privacy is part of article 21, है ना, right to life and freedom of right to life and liberty. But क्या हमने कॉन्स्टिट्यूशन को बदलना पड़ा? Did we need to change the constitution, put privacy explicitly and only then it can be enforced in the court? No. तो इसका मतलब कॉमन लॉ का मतलब होता है पुरानी जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट्स के बेसिस पे या पुरानी जजमेंट्स के बेसिस पे अगर मुझे लगता है कि कुछ मेरा अधिकार है, चाहे वो फंडामेंटल राइट में नहीं लिखा हो, लेकिन मैं क्या उसे एनफोर्स करवाने के लिए हाई कोर्ट के पास जा सकता हूं। ये मेरा आर्ग्यूमेंट नहीं है, ये पिटिशन कर्ताओं का आर्ग्यूमेंट था।
इसके साथ साथ पिटिशन कर्ताओं ने एक तीसरा आर्ग्यूमेंट रखा। उन्होंने कहा कि आप चाहे फंडामेंटल राइट्स यानी पार्ट थ्री पर रिस्ट्रिक्शन रख दो, लेकिन एग्जीक्यूटिव की आर्बिट्ररी पावर पे आप कभी रिस्ट्रिक्शन नहीं रख सकते, मतलब आर्बिट्ररी पावर को चैलेंज करने के लिए आप कभी रिस्ट्रिक्शन नहीं रख सकते, because then it will lead to violation of separation of powers. There is a reason constitution is there, और कॉन्स्टिट्यूशन बनाना ही मात्र कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म की गारंटी नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन या लॉ बनाना ही कॉन्स्टिट्यूशन की गारंटी नहीं है। So Supreme Court should think that these are some inalienable rights, these are some natural rights, that is right to liberty, right to, uh, life, and if someone is taking them away despite having written in the constitutional order, Supreme Court should give the judgment in favor of the particular people, because it is not as if only fundamental rights are being violated. They are giving you the concept of natural law or natural right under common law. दोनों चीजें समझ में आ गई आपको, natural rights under and common law. तो सिर्फ फंडामेंटल राइट की सस्पेंशन तो ठीक है, लेकिन हम फंडामेंटल राइट की बात ही नहीं कर रहे हैं, हम नेचुरल राइट की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इसी वजह से उन्होंने कहा कि even if you are arresting us under MISA, you should be able to prove that MISA के अंदर यानी maintenance of internal security act के अंदर हमने कुछ ऐसा किया है which is violating MISA. It cannot be कि आप आर्बिट्रेरली लोगों को अरेस्ट कर रहे हो, सब पे मीसा लगा रहे हो, ये आपको ब्लैंकेट प्रोटेक्शन नहीं मिल रही, मिल रही। तो बहुत अच्छे आर्ग्यूमेंट पुट किए केस के अंदर, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि आर्टिकल 226 और आर्टिकल 32 दोनों ही सस्पेंड हो जाएंगे। They said that by 4-1 majority, only Justice Khanna ने डिसेंट किया, बाकी सभी जजेस ने कहा कि जो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर है वो बिल्कुल आर्टिकल 359 के तहत है, और 359 तो यही कहता है भाई साहब कि आप किसी भी फंडामेंटल राइट को एनफोर्स करने नहीं जा सकते हो। They did not enforce those rights being natural rights. उन्होंने नेचुरल राइट के कंसेप्शन को एक्सेप्ट नहीं किया उस टाइम पे, ठीक है। सिमिलरली आर्टिकल 226 के अंडर भी आप right to life and personal liberty को प्रोटेक्ट करने के लिए हैबियस कॉर्पस पिटीशन देने जा रहे थे, और हैबियस कॉर्पस तो आर्टिकल 21 को एनफोर्स करता है, और 21 की एनफोर्समेंट तो प्रेसिडेंशियल ऑर्डर ने बंद कर दी थी। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने डिफेंडेंट्स को, यानी जो लोग, अ, बेसिकली अपनी अरेस्ट को प्रोटेस्ट कर रहे थे, उनको बेचारों को साथ छोड़ दिया यहाँ पे, एक्सेप्ट जस्टिस खन्ना। तो they said before any writ petition under 26 for habeas corpus or any writ or order can not be held to be invalid, उसको इनवैलिड नहीं माना जा सकता बिकॉज प्रेसिडेंशियल ऑर्डर में ऑलरेडी मेंशन किया गया है। So this is considered as a dark day in democracy. Maybe if you have a legal argument then maybe the जजेस वर राइट, बट अगर हम नेचुरल राइट्स के प्रिंसिपल को देखें, मिसयूज ऑफ लॉ के प्रिंसिपल को देखें, तो शायद यहाँ पे जजेस से कुछ भूल हुई। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, this is not something I am saying, I can not insinuate that जजेस were wrong. The Supreme Court itself over several judgments and officially in Ramdev Chauhan versus Banikant Das case, officially इन्होंने एडमिट किया कि ADM Jabalpur Case में हमें ये जजमेंट नहीं देनी चाहिए थी, कुछ राइट्स इनएलियनेबल होते हैं और चाहे फंडामेंटल राइट सस्पेंशन में है, आप ये अलाउ नहीं कर सकते आर्बिट्ररी अरेस्ट लोगों का, और इसीलिए अब ये इसे इस जजमेंट को डार्केस्ट डे भी माना जाता है। अब आप मुझे बताएंगे कि फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट से ऐसा क्या किया गया जिससे आर्टिकल 359 में कुछ बदलाव लाए गए। ठीक है, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए what was done by the forty fourth amendment जिससे आर्टिकल 359 में कुछ बदलाव लाए गए। दोस्तों इसी के साथ साथ एक इंपॉर्टेंट सूचना देना चाहूंगा, हमारे संभव 2.0 Prelims Crash Course का Batch 3 स्टार्ट होने वाला है, जिसमें एनरोलमेंट अगर आप 31 दिसंबर से पहले करवा देते हैं तो आपको 15% ऑफ मिलेगा, क्रैश 3 कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर साढ़े चार से पांच महीने में आपको entire static plus current affairs के साथ साथ सिलेबस करवाया जाएगा, ताकि Prelims 2024 के लिए आप अप्रैल के महीने तक तैयार हो जाएं। साथ ही साथ आपको 7 फुल लेंथ मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी मिलेंगे, इकोनॉमिक सर्वे और बजट की स्पेशल क्लास होगी। तो आप हमारे नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं या you can go to the website for enrolment. You can also email us at sleepy dot classes at gmail dot com to enroll. मिलते हैं आपसे अगले सेशन में जिसमें हम एक और जजमेंट डिस्कस करेंगे। अगर आप चाहते हो किसी स्पेसिफिक जजमेंट को मैं डिस्कस करूं तो कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। Thank you.